एक्जाम्पल कौन सा करवा दिया था मैंने कहा तक हो गए थे 4.4 तक एक्जाम्पल नमबर 4.5 एक्जाम्पल नमबर 4.5 पहें सिरी रिसब इस ओनर ऑफ 3 हाउस प्रापर्टीज इन जैपूर डिटेल्स ओफ विचार है जंडर तीन हाउस है मिश्टर रिसब के पास नमबर ऑफ रेडेंसेल यूनिट इन इच हाउस नमबर ऑफ रेडेंसेल यूनिट का मतलब है कि एक ही गर में अलगलग पार्टिशन हो सकते हैं अलगलग यूनिट बनी भी हो सकती है जैसे मारिज की ग्राउन फ्लोर फर्स्ट फ्लोर और सेकंड फ्लोर तीन यूनिट होगी या वैसे पार्टिशन हो सकता है ग्राउन पर कि तीन अलगलग तीन अलगलग separate अपने threads बना दिया एकी plot के उपर तो जैसे कि first house में तो एक ही unit है second house में 2 unit है और third house में 3 unit है clear ही municipal valuation of each unit परेन ये unit wise दे रखा है first house में 1 unit है तो उसका municipal valuation है 60,000 second house में 2 unit है तो एक unit का municipal valuation है 36,000 तो 2 का हो गया 72 इसी ते third house में 3 unit है एक का दसार है तो तीन का तीसार हो गया fair rent of each unit fair rent भी per unit each unit दे रखा है और standard rent of each unit परेनम ये भी दे रखा है rent per redencial unit परेनम, actual rent आपको दे रखा है rent of first house is outstanding for 4 months first house का 4 मेने का rent unrealized rent है वर्सुल नहीं हुआ and there are no chances of recovery as per rules and necessary action is taken to get the house vacated both unit of second house second house की बात हम बात में करेंगे पहले first house की बात करते हैं और last में पूछा है आपसे क्या calculate करना है इनकी annual value calculated करना है हाउस की तो देखी अन्वल वेल, computation of annual value of house property तीन हाउस है तो हम amount की तीन कोलम बना लेते हैं first house second house और third house ठीक है first house का municipal valuation आपको दे रखा है कितना एक यूनिट है शाट अजार fair rent first house का fair rent है 66,000 तो सबसे पहले हम expected rent निकालेंगे step 1 में और expected rent क्या होता है municipal valuation और fair rent whichever is higher ठीक है इन दोनों में higher ले लेते हैं higher हो गया आपका 66,000 अब इसको हम compare करेंगे किस से standard rent से standard rent आपको दे रखा है कितना 63,000 whichever is lower lower of आप पूरा लिख देना ठीक है यह आगे आपका कितना 63 यह आगे आपका expected rent आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं A में ले लिए आपने municipal valuation B में ले लिए आपने fair rent और C में ले लिए higher of A and B higher of A and B वो ले लिए आपने higher of A and B फिर उसके बाद में C तक ही आगे आपका फिर D में आपने क्या ले लिए standard rent और फिर उसके बाद में E में आपने क्या ले लिए lower of lower of C and D C कितना था आपका 66 और यह आपका 63, lower कितना हो गया आपका 63, यह आगे आपका expected rent, अब expected rent को आप compare करेंगे किसे actual rent received और receivable, ठीक है, actual rent आपको दे रखा है 66,000 पर एनम, तो मैंने आपको यह बताया था कि जब आप actual rent लेंगे, तो उसमें कुछ adjustment आपको करने पड़ेंगे, first adjustment आपकी जितने time period तक असेसी ओना नहीं था, वो minus करेंगे, जितने time period तक वो खुद रहा, self occupied था, वो minus करेंगे, unrealized rent, minus करेंगे, और कोई expenses का adjustment, plus minus, तो वो करेंगे, आपको यह कह रखा है कि first house, four months के लिए unrealized rent रहा, first house का, outstanding था, किरायदान ने नहीं दिया किराया, तो इस actual rent में से minus क्या कर देंगे, four months का rent minus कर देंगे, अब four months का rent कितना होगा, 66,000 per annum है, तो इसको 12 से divide कर देंगे, तो पर मन्त का rent आजाएगा, 5,500, 66,000 को 12 से divide कर देंगे, 5,500, तो चार मेने का जो किराय होगा, 5,500 इंटू 4, कितना 22,000, तो हमारा जो actual rent आएगा, वो आजाएगा, कितना minus करना है, 44,000, यह actual rent आगया, तो expected rent आपका 63,000 है, और actual rent आपका कितना है, 44,000, expected rent और actual rent में हम लेते हैं, whichever is higher, पहले municipal valuation of fair rent, whichever is higher, higher को compare करते हैं, standard rent से, whichever is lower, वो हमारा expected rent हो गया, और expected rent को compare करते हैं, actual rent से, और whichever is higher, तो whichever is higher, higher कितना हो गया आपका, 63,000, यह higher वालो जो amount है, यह क्या कहलाएगा, आपका, gross annual value, क्या कहलाएगा, यह आपका, ग्रोई, यह क्या था हमने statement में, gross annual value, अब gross annual value में से हम क्या minus कर दें, municipal, municipal taxes, paid by, बोलो, लिखाया था, paid by owner, अगर municipal taxes अगर आपको question में दे रखें, तो वो हम क्या कर देंगे, minus कर देंगे, clear आपका, तो यह आजाएगा, आपका क्या, net annual value, question में दे रखा है के municipal taxes, कोई municipal taxes यहाँ पर नहीं दे रखा, तो इसका मतलए यहाँ पिनल होगे, municipal taxes, और एनने भी कितने आजाएगी, 63,000, पर सन में आया नहीं आया, फ़र्स्ट आउस का, agree, थोड़ा सा starting में time लगेगा, क्योंकि याद करने में, जब 2-3 question कर लेंगे, तो सारी चीज़े अपनको याद हो जाएगी, कहा है, rent of vacancy period, अब rent of vacancy period होता, तो अपन क्या करते हैं, यह जो hire लिया ना, इस hire में से यहाँ minus करते क्या, rent of vacancy period, वो हमारी gross annual value होती, तो अपना unnecessary क्यों लिखे उसको, ठीक है, अब फिर उसके बाद में केवल, municipal taxes को minus करना है, वो भी आपको पता हैता है, कि paid by owner हो, तो ही less होगा, अगर due है, तो less नहीं होगा, tenant ने pay किया है, तो less नहीं होगा, ठीक है, second house के हम बात करते हैं, second house में दो unit है, पहले information देखो second house की क्या कह रहा है, both unit of second house are laid out to the same person, second house की दोनों unit let out है, मना किराय पे दी गई है, regarding the second house, house owner paid rupees at thousand for water and electricity charges for the previous year, while tenant paid installment of the house at the rate of rupees 500 per month, in addition to the rent of house, one unit of third house, वो तो third unit की बाद में बात करेंगे, second house की क्या adjustment दे रखे हैं, second house के लिए क्या रखे हैं, कि house owner ने 8000 रुपे water and electricity का payment किया है, ध्यान रखना, house property में, किसी भी expenses का कोई deduction नहीं मिलेगा, except municipal taxes, आपको क्यूशन कन्फूज करने के लिए चाहे 50 तरके खर्चे दे, insurance, electricity, water, fire fighting charges, कुछ भी खर्चे दे, चाहे tenant पे करें, चाहे owner पे करें, उनका कोई adjustment, कोई deduction नहीं मिलेगा, कि और deduction किसका मिलेगा, municipal taxes का paid by owner होती है, इसके अलावा और किसी खर्चे का deduction नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ, जब actual rent में आपने adjustment करते हैं, जो लिखाया था मैंने आपको, plus minus adjustment for expenses, कि landlord के कोई खर्चे थे, tenant ने pay कर दिया, या tenant के कोई खर्चे थे, landlord ने pay कर दिया, उनका action rent में adjustment होगा, बाकी और कोई खर्चों का deduction नहीं मिले, तो यहाँ आपको question में दे रखा है, कि landlord ने 8,000 रुपे का water or electricity bill पे किया, तो भाई क्या ऐसान कर दिया, तुमारा गर पे नहीं करोगे क्या, किसी खर्चे का कोई deduction नहीं मिले, अब action rent में से minus के होगा, माल लो, ध्यान दो, कौन से खर्चों का adjustment होगा, थोड़ा बारिकी से समझना, water electricity bill, घर किसका, मालिक का, अगर मालिक का bill है, और मालिक ने pay किया, क्यों करेंगी हम adjustment, अगर tenant पे कर देता ये, अब ध्यान दी, अगर tenant रह रहा है, और उसका मिटर अलग से लगावा है, electricity bill, और वो अपने bill का payment कर रहा है, तो कोई adjustment है, मालिक की bill का payment, अगर tenant कर दे, तो adjustment होगा, या tenant की विजली का bill, कौन पे कर दे, मालिक कर दे, तो adjustment होगा, वो नहीं हो रहा, मालिक नहीं अपना विजली का और water bill पे किया है, tenant का का रहा है, बिल्कुँ खुद का खर्चा है, और खुद पे करेगा, तो हमें क्या मतलब, क्लिर याँ, tenant का खर्चा है, tenant खुद पे कर रहा है, तो वह उसकी जिम्मेदारी बनती है, क्यों साइब, पे करोगी, यहाँ पे कोई deduction है, नहीं मिले, हाँ, आगे यह कह रखा था जैसे, while tenant paid installment of the house 500 per month in addition to the rent of house, अब मकान की जो किस तो जा रही है, installment का जो payment हो रहा है, वो किसकी जिम्मेदारी है, मकान मालिक की, मकान किसका है, ओनर का, और मकान के लिए अगर loan लिया है, तो उसकी जो installment चुकाएगा, वो कौन चुकाएगा, ओनर चुकाएगा, tenant क्यों चुकाएगा, और यहाँ उसकी installment किस ने pay कर दी, tenant ने pay कर दी, तो obligation ओनर का था, और pay किस ने कर दी या, tenant ने, तो इसका adjustment होगा installment का, पान्सो रुपी परमंद का installment का payment किया, मना सालवर का किता pay कर दिया, च्छाजार रुपे, अब मुझे बताओ, कि मालिक का कोई खर्चा था, और tenant ने pay कर दिया, च्छाजार रुपे, तो इसका मतलब वो जब rent देगा, तो पुरा थोड़ी देगा, रेंट कम देगा, जितना उसने pay कर दिया, इंस्टॉल्मिन अमांट काट कर की, तो पे करेगा मालिक को, तो जब कि वास्ता में उसका rent, ज्यादा रहा होगा, अब रेंट जिसे यहां पर 48 रुपे दे रहा है, तो 48 रुपे नहीं रहा होगा rent, रेंट 48 रुपे रहा होगा, तो वास्ता में रेंट कितना रहा होगा, चौन अजार, अब हुआ क्या, टेंडेंट ने 6,000 रुपे पे कर दी, तो 4,000 में 6,000 काट ली, और रेंट कितना दिया उसने केवल, 48,000 का ही दिया उसने, समझ गे, मालो कि मैं आपके किरायदार हूँ, मेरा किरायद 10,000 रुपे है, मैं आपको, आपको मेरा, कोई अदर ट्रांजेक्शन नहीं है, खर्चों का, तो मैं आपको rent कितना देता हूँ हर मेने, 10,000 रुपे, अब मालो कि आपके 500 रुपे परमंद के इंस्टॉल्मेंट, मैंने पे कर दी, तो मैं rent आपको 10,000 रुपे दूँगा क्या, 500 काटके ही दूँगा, मने 9,500 रुपे दूँगा, क्या वास्ता में rent 9,500 है क्या, नहीं तो 9,500 में 500 रुपे हमें, जोडेंगे, जब की खर्चा मेरा था, मालो कि मेरे बच्चों की ट्विशन फेज जमा करा दी उसमें, तो 11,000 रुपे, अब मैं उसको कितना दूँगा, 11,000, 10,000 रुपे और 1000 रुपे वो, नहीं कर रेंट 11,000 रुपे और 1000 रुपे वो, रेंट तो कितना है, 10 रुपे तो वो 1000 रुपे क्या होंगे, माइनस होंगे यहां पर, ठीक है? हलो? इसकोल से आगी थी क्या हब डे था आज? ठीक ठीक. बात कर ले ना वेन वाले से, ठीक हाँ. लास्ट डे है नाज? हाप डेust, लास्ट डे को हाप डे रहता है? टीस तरीक गार्स नॉबह उसकुल टाइम पर होता था जैसे जैसे बड़ेशे हैं इसकेंड शटेड होती है लाँज दे को हाप डे रहता है नहीं आप तो होती है सेकेंड हाउस के बाद करते हैं एजस्मेंट आगे है समझ में तो सेकेंड हाउस का जो मुंसिपल वेलेशन है वो है आपका कितना मुंसिपल वेलेशन है 36 आरुपी पर यूनिट तो दो वेलेशन हो जाएगा 72 तो फेर रेंट आपको दे रखा है 48 तो दो वेलेशन का कितना हो जाएगा 96 थाउजन Municipal Valuation 96,000 Municipal Valuation और Fair Rent Whichever is higher 96,000 यह हो गया हमारा फिर उसके बाद में Standard Rent आपको दे रखा है 49,000 per unit 49 का डबल 98,000 अब Whichever is lower Whichever is lower कितना आ गया 96,000 यह तो आ गया आपका Expected Rent इस Expected Rent को Compare करेंगे किसे Actual Rent अब Actual Rent आप देखना कितना दे रखा है 48,000 पर एनम तो 2 unit का कितना हो गया 48 into 2 96,000 लेकिन इस 96,000 में जो आपका installment आप उसका adjustment करेंगे कर नहीं करेंगे अब tenant ने पे कर दी installment tenant ने पे कर दी तो उसने जो rent दिया होगा installment काट के पे किया होगा मतलब यह इसमें 96,000 में जो हमारा Actual Rent था 96,000 इसमें काट के पे किया होगा तो उतना amount हम add करेंगे या नहीं करेंगे तो 500 रुपे पर मन था तो पूरे साल बरका अब यह 500 रुपे पर यूनिट मत समझे न installment टोटली कितनी की थी 500 रुपे के तो बारा मेने का कितना हो गया 6000 रुपे तो यहाँ पे 6000 रुपे आपका प्लस हो जाएगा यहाँ पे installment तो 96 प्लस 6 है कितना हो गया 124 अच्च वाहिल टिनेंट पेड इंस्टॉल्मेंट ओप दी हाउस और इलेक्रिसिटी चार्जिज फॉर दी प्रिविस यह अब देखो इलेक्रिसिटी एंड वाटर चार्जिज आपको कुछ पता लग रहा है कि क्यूशन से कि किसका है और किसने पे किया टिनेंट का लग रहा था कहा लिखा हुआ इसमें टिनेंट का है नहीं लिखा देखो लेंग्विज पढ़ना बोथ यूनिट ऑब सेकेंड हाउस और लेट आउट रिगार्डिंग दी सेकेंड हाउस हाउस ओनर पेड 8000 फॉर वाटर एंड एलेक्रिसिटी चार्जिज फॉर कि प्रिवेसियर ओनर ने पेके 8000 फे लिखा हुआ है यह कहां इससे पता लग रहा है तो सारा किराय किसका है यह मान भी सकते हैं बिलकुल सही है वाजिब है कि जब दोनों यूनिटी किराय पे दे दी तो जो भी टोटल बिलाया होगा लेक्रिसिटी और वाटर का वो किसका है टिनेंट का होना चाहिए और पे किसने कर दिया और ने कर दिया बिलकुल सही है फिर इस बैस पर तो अब 8000 फे जो है 8000 फे टिनेंट का खर्चा था और पे किसने कर दिया तो टिनेंट ने जो रेंट दिया होगा वो ज्यादा दिया होगा कि उसने पितों कर दिया ज्यादा दिया होगा मनद यह जो आपका 96 000 H on रेंट है यह ज्यादा एक तरीकी से इस में से माइनिस क्या कर दें हम 8000 रुपे हम माइनस कर दें तो 1,2,000 में से 8000 हम माइनस कर देंगे तो H on rent कितना जएगा 94,000 के लिए रहाँ पिश अब हम compare करते हैं कि जो हमारा lower आया था वो कितना आया था 96,000 और ation rent कितना आगे आपका 94,000 तो whichever is higher कितना ले लेंगे हम 96,000 96,000 सन में आगे इसमें आप लिख लो question में कि यह जो electricity and water bill है यह लिखो आपे both house इसका explanation लिख लेते हैं हम हमने क्यों माना both house given on rent second house के लिए बता रहाँ both house given on rent therefore both house is given on rent therefore water and electricity bill is related to tenant water and electricity bill is related to tenant ठीक है third house में तीन यूनिट है और third house की क्या information है one unit of third house is self occupied throughout the year तीन यूनिट में से एक तो खुद करहने के काम में ले रहा है और पूरे साल बड़ self occupied थी इसने उसकी annual value क्या हो जाएगी निल हो जाएगी एक ही एक चीज ध्यान रखना कि यहाँ पे थो आउट दी प्रिविर सेर नहीं लिखा होता मालों ही कह देता कि एक दिन के लिए rent पे दे दिया तो उसे हम self occupied नहीं मानते लेट आउट की जैसे ही अपन सारे step follow करते है तो जितने time period का self occupied था उतने time period का H1 rent में से माइनस कर देते के लिए रखना है बिल्कुल अगर एक दिन भी किराय पे दे दिया तो वो self occupied नहीं मानी जाएगी लेट आउट मानी जाएगी एगरी डारेट आपने नहीं लिखेंगे उसमें आगे कह रहें self occupied throughout the year while second unit was self occupied for three months and was let out for the remaining period याँ दे दिया नहीं self occupied कितने time period के लिए three months के लिए और बाकी 9 में ने उसको क्या दिया किराय पे तो इसको किराय वाली मानेंगे self occupied किराय वाली मानेंगे second unit भी आपकी लेट आउट हो भी आगे किराए rent of four months is outstanding regarding the third unit of this house जो तीसरी unit है वो भी लेट आउट है और उसका कितने महने का किराय बाकी है चार महने का किराय बाकी है वो अपने adjustment करेंगे अच्छोन rent में the unit is vacated by tenant and there is no chance of recovery of tenant दो महने का किराय उसने क्या किरा रखा है advance जमाई अब देखो किरायदार ने कितने महने का किराय नहीं दिया चार महने का चार महने का खाके बाग गया नेकिन चार महने में दो महने का advance जमाई है तो जो unrealized rent माना जाएगा वो दो मेने का ही माना जाएगा, ठीक है, find out the annual value of three hours, तो third house, अब third house में मुझे तीन अलग लग यूनिट बनानी पड़ेगी, तो तीनों की information है, अलग अलग है, तो चलिए, third house में यहाँ पर तीन यूनिट बना देता हूं, बिल्कुल, अब first में तो कुछ करना ही नहीं है, first unit में तो इसकी जो एनने भी होगी, वो direct क्या हो जाएगी, निल हो जाएगी, एगरी हैं आपने, second unit की बात करें, तो second unit में देखो, multiple valuation कितना है आपका, 10,000 रूपे, एक unit का, अब मैं unit wise कर रहा हूं ना लग लग, तो second unit का जो rent लोग है, multiple valuation वो कितना लिया, 10,000, fair rent कितना है, 9,000, municipal valuation और fair rent, whichever is higher कितना आ गया, 10,000, standard rent कितना है, 12,000 रूपे, तो whichever is lower कितना आ गया, 10,000, यह आगे आपका expected rent, अब इसको compare किस से करना है, actual rent, actual rent कितना है, इसका rent per unit, 6,000 रूपे, तो अब देहान दे, 6,000 रूपे का actual rent है, इसका 6,000 रूपे, पूरे साल बर का है, second house के लिए क्या कर रखा था, and was laid out, one unit of the third house is self occupied, while the second unit was self occupied for three months, तीन मेने के लिए क्या थी वो, self occupied, तो अब देखो, actual rent में अपन माइनिस कर देंगी, rent of self occupied, मना 3 months का, अब 3 months का rent कितना होगा, 6,000 रूपे पूरे साल बर का है, तो 6,000 डिवाइड बारा, 500 रूपे आ जाएगा, 500 इंटू 3, 500, sorry, 500 इंटू 3 कितना, तो actual rent कितना आ जाएगा, whichever is higher, कितना लेंगे अपन, whichever is higher आ जाएगा, 10,000, बस यही adjustment था, 6,000 रूपे दे रखा है अपन को, rent per redencial unit, किशन में, थाड़ा उसमें देखो, 6,000 रूपे एक unit का, तो 6,000 पूरा ले लिया, इसमें 3 मेने जितने time period तक self occupied था, वो अपन ने क्या कर दिया, माइनस, तो 4500 रूपे आ जाएगा, एक्चोन रेंट, तो expected rent को अपन, एक्चोन रेंट से compare करेंगे, 10,000, 4,500, whichever is higher, 10,000, किलियर यह चीज, थाड़ यूनिट का देखना, थाड़ यूनिट में भी, वोई, municipal valuation 10,000, fair rent कितना, 9,000, whichever is higher कितना, 10,000, standard rent कितना वोई, 12,000, whichever is lower कितना, 10,000, यह दसार तो क्या गया, expected rent, अब एक्चोन रेंट देखना, एक्चोन रेंट, receipt or receiver, एक्चोन रेंट कितना है आपका, 6,000, अब थाड़ यूनिट के लिए क्या कर रखता हैं यह आपी, rent of 4 months is outstanding, in respect of 30 unit, जिसमें से 2 महीने का, add one, तो अब एक्चोन रेंट में से minus कर देंगे, क्या, unrealized rent, तो unrealized rent वोई 500 रुपे परमन्त होगे, 6000 को 12 से divide करेंगे, into 2 months, is equal to 1000 रुपे कम कर दिया, तो एक्चोन रेंट कितना आगया, 5000, अब whichever is higher, 10,05 में higher कितना, 10,000 रुपे इसकी क् gross annual value, सन में आगे ही, municipal taxes आपनको दे नहीं रखा, net annual value आपनको पूछी, यह तो simple जो पर्सो पड़ाया था, वहां तक का है, आगे देखाओ, अब इसमें working note आपको जो भी मैंने आपको बताए, यह सारे working note में लिखने, जो जो आपने calculation करी ही न, minus की actual rent में वो साथ, next देखो, 4.6, 4.6 कह रहा है, राजु constructed a house, in the year 2008, construction 2008 में वाता, since then, he has let out this house at a rent of 3660 पर मन, tenant vacated this house, कब vacate कर दिया इसको, 16 मार्श 2022 को, and after 2.5 months, it was let out to service at the same rent, municipal valuation of the house is 40,000, external rent 45,000, find out the annual value of the house for the assessment at 20 to 23, देखो वेसे, फाइडिंग अगर कुछ लिख नहीं रहा, समझना है अपनको, municipal valuation, कितना है municipal valuation? municipal valuation of house is 40,000, fair rent नहीं दे रखा है अपनको, नहीं गिवन है, कोई बात नहीं, whichever is higher कितना हो गया, 40,000, standard rent ये तो दे रखा है अपनको कितना, 45,000, whichever is lower, कितना आगे आपका, 40,000, चालिसार आगे, ये 40,000 आपका क्या हो गया, expected rent, अब इसको हम compare करेंगे किसे, actual rent से, actual rent देखना कितना है, 3660 रुपे पर मन्त, तो पहले हम लेते हैं, पूरे 12 महीने का किराया, 3660 into 12, 4, 3, 9, 2, 0, ये आगे हैं आपका, अब ये कह रहता है कि tenant ने खाली कर दिया, 16 मार्च 2022 को, and after 2 and half months, दुबारा इसको लेट आउट कर दिया, तो याप मुझे बताओ कि 21, 22 में कितने दिन खाली रहा, 16 मार्च को खाली कर दिया, तो 16 मार्च के बाद में, मार्च 31 का होता है, 14 दिन तो ये, और 31 का होता है, तो 15 दिन खाली रहा, मना 16 तक तो वो रहा, तो इसको बोलेंगे हम rent of vacancy period, और बताया था मैंने कि rent of vacancy period, action rent में से minus से नहीं होगा, हाँ, पंदा दिन का हो जाएगा आपका, एक मिन, तो अब इसमें कोई adjustment नहीं होगा, तो whichever is क्या ले लेंगे अपन, hire, whichever is hire कितना होगा, 43,920, और इसमें से minus कर देंगे क्या, rent of vacancy period, अब rent of vacancy period, 16 में कर रखा है कि 16 मार्च को खाली कर दिया, तो कितना आना चीए, 15 दिन, अब इसमें कितना ले रखा है, 16 दिन, एक note दे रखा है यहां पि, क्या, there are 30 days in March, out of which house was let out up to, 16 मार्च को खाली कर दिया, तो मेरे साब से तो 16 तरिक भी क्या होना जीए, किराइदार आया, जिस दिन खाली करने आया, उस दिन भी क्या मानेंगे अपन, let out मानेंगे, यहां income tax में जो note दे रखा है, सही दे रखाह, मैं अपने comment Shans से भोला था कि 16 तरिक तक आया, यह income tax में क्या मान रखा है, जिस दिन, जिस दिन तक रखा है, मानना 16 तरिक को खाली कर रहा है तो income tax क्या मान रहा है, कि 55 तरिक दिन, लेट आउट मान रहे हैं तो 15 तरह तक अगर लेट आउट मान रहे हैं तो 16 देन ऐसे अपन लॉन में लेते हैं ध्यान देना एक बार यह प्रोड़ांग लॉन वाली में भी आती है वहां भी एक नॉट डलावा में